बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। मुल्की सियासी सूरत हाल पर छाने वाले बादल छटने की बजाय अभी और गहरे होते जा रहे हैं। यह सिलसिला अभी और भी जारी रहेगा, लेकिन जब तक उम्मीद बाकी है मायूसी गुनाह है। इसलिए कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के ऊपर बात करेंगे कि क्या पॉजिटिविटी निकल सकती है पाकिस्तानियों के लिए इन हालात में, थोड़ा सा ऑप्टिमिस्टिक रहते हुए। ऑल दो के मुश्किल हालात हैं। अब से कुछ देर पहले chairman pti imran khan ने भी एक खिताब किया। आज के दिन जो रिसेंट डेवलपमेंट हुई हैं उनके बाद अब उन्हें ये लगता है कि हालात और सख्ती की तरफ जा रहे हैं और कल उन्हें चूँकि इस्लामाबाद में आना है तकरीबन सोलह मुकदमात में ज़मानत के लिए, तो कल का दिन उनके लिए मुश्किलात से भरा साबित हो सकता है। और उन्हें ख़दशा ये है कि जिस तरह से मज़ीद मुकदमात कायम किए जा रहे हैं तो किसी भी नए मुकदमे में उनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई जा सकती है। इस हवाले से क्या अपडेट है वो भी आपसे शेयर करनी है। और साथ ही आज Zaman Park में कुछ अहम मुलाकातें हुई हैं। ShahMehmoodQureshi पहुँचे हैं। इस अहम तरीन मुलाकात में जो पैगाम है या जो प्लान है ये दोनों डिस्कस हुए हैं और क्या इनसाइड स्टोरी है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इसी मुलाकात के दौरान इससे कुछ देर पहले या कुछ देर बाद में एक और मीटिंग भी हुई है और एक अहम जो साथ है या हिमायत समझ लीजिए वो imran khan को मिली है और जो बॉडी लैंग्वेज रही वो बड़ी पॉजिटिव थी, उस बारे में भी डिस्कशन करनी है। फिर Zaman Park आज जलसा गाह जैसा मंजर पेश कर रहा था, वकला की बड़ी तादाद डेली वहाँ पर पहुँच रही है और आज भी वॉइस कैप्टन और कैप्टन के सामने ये स्टेज सजा हुआ था। क्या बातचीत हुई ये सारी डिस्कस करने से पहले जो मुल्क की मजमूई सूरत हाल है वो अगर आप समझना चाहें इन अ नटशल तो वो ये है कि chairman pti imran khan पर एक ऐसा मुकदमा जिसकी कल समाअत होने जा रही है, उस मुकदमे की नौइयत आप ज़रा सा समझिए कि अदलिया के साथ इजहार यकजहती के लिए जो रैली निकली इस्लामाबाद में, उसमें उनके ऊपर एक मुकदमा है अदलिया से इजहार यकजहती के लिए। दफ़ा एक सौ चवालीस की गालिबन खिलाफ वर्जी का ये मामला होगा। आप अंदाज़ा कीजिए कि अदलिया के हवाले से ही एक और रैली भी पीडीएम की थी, एक और जलसा था। imran khan की तो थी ना इजहार यकजहती के लिए, वो जलसा किस लिए था उसके ऊपर चीफ जस्टिस ने भी पूछा अदालत में, सुप्रीम कोर्ट में गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी पूछा कि ये किस लिए था, लेकिन उसके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, उसके ऊपर कोई दफ़ा एक सौ चवालीस की खिलाफ वर्जी नहीं है। वो बिल्कुल एक अलग मामला है और यहाँ पर बिल्कुल एक अलग मामला है। इसके साथ और भी बहुत सारे मुकदमात हैं, तो कल पूरा दिन हेक्टिक रहेगा imran khan को कवर करते करते। ऑल दो के टीवी चैनल्स पर तो कवरेज नहीं होगी, लेकिन ज़ाहिर बात है एक्टिविटीज़ पर तो नज़र रखेंगे कि कल क्या होगा। मुश्किल दिन है, मैं फिर कह रहा हूँ, होने को कुछ भी हो सकता है लेकिन मुश्किल दिन रहेगा। खैर, आज अपने ऊपर कायम मुकदमात के हवाले से imran khan ने पूरी तफसील आपको बताई कि किस तरह से कैसे कैसे मुकदमात में उन्हें उलझाने की कोशिश हो रही है। क्वेटा में एक ऐसा मुकदमा जिसको वो कह रहे हैं कि मैंने इसके ऊपर तवज्जो भी नहीं दी, कासिम सूरी की रूलिंग वाला मामला है सारा, वो ख़त्म भी हो गया, उसके ऊपर चीफ जस्टिस ने उसको अनलॉफुल डिक्लेयर कर दिया, मामला ख़त्म, सुप्रीम कोर्ट से जब निकल गया तो फिर उस मुकदमे में कोई इतनी जान बाकी नहीं थी, इसलिए वो कह रहे हैं मैंने उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी, लेकिन स्टिल उस मुकदमे में उनके ऊपर कत्ल का एक मामला शुरू हो गया, कत्ल की एफ आई आर हो गई। और फिर ज़िले शाह की भी उन्होंने मिसाल दी कि ज़िले शाह के मुकदमे में किस तरह से उनको नामजद किया गया जबकि वो Zaman Park में थे, वाक़या कहीं और हुआ और सारी सिचुएशन। बहरहाल ये तो थोड़े से डिप्रेसिव टॉपिक्स हैं, थोड़ा सा आते हैं पॉजिटिविटी की तरफ। आज वाइस कैप्टन ShahMehmoodQureshi ने imran khan से Zaman Park में अहम मुलाकात की है। इम्कान ये था कि इस मुलाकात के बाद वो मीडिया से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन कोई गुफ्तगू नहीं हुई और वो वहाँ से रवाना हो गए। लेकिन जो चीज़ अंडरस्टैंड करने वाली है वो है बॉडी लैंग्वेज। वाइस कैप्टन जब पहुँचे Zaman Park में तो उनका बड़ा ज़बरदस्त पुरतपाक इस्तकबाल हुआ। मैं अगर कॉपीराइट का ख़दशा ना होता तो मैं वो वीडियो यहाँ पर दिखाता कि किस तरह वहाँ पर मौजूद वुकला की एक बड़ी तादाद ने उनका इस्तकबाल किया और ShahMehmoodQureshi ने उस इस्तकबाल पर किस किस्म के रिएक्शंस बॉडी लैंग्वेज के ज़रिए दिखाए, काफ़ी पॉजिटिव थे। फिर उनकी imran khan से मुलाकात हुई, जो आ, उनका एक महीना गुज़रा, उस एक महीना जो आ, जेल में गुज़रा उस दौरान क्या कुछ हुआ, क्या पैगामात उन तक पहुँचे, क्या पेशकश उन तक पहुँची या क्या क्या सूरत हाल रही, उससे मुतालिक उन्होंने तफसील से आगाह किया और फिर क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या मुमकिनात हैं, इस बारे में बात हुई। मैंने ख़ुद से जानबूझ के बहुत ज़्यादा कुरेदने की कोशिश नहीं की कि मैं कोई इनसाइड चीज़ निकालूं। ऑब्वियस बात है कि जब ये एक ऐसा मामला है इसमें से इनसाइड चीज़ें इस तरह से निकलनी भी नहीं है, क्योंकि दो लोगों की आपस की एक बातचीत थी, इसमें से निकलेगी सही इनसाइड स्टोरीज, लेकिन वक्त लगेगा, फौरी तौर पर नहीं आएगी। अगर आपको फौरी तौर पर कोई बताए कि ये फार्मूला पेश कर दिया, ये प्लान आ गया, माइनस वन हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो सारा आपको गलत गाइड करेगा। लेकिन सिचुएशन ये है कि कल मैंने जैसे आपको बताया बड़ा अहम दिन है imran khan साहब के लिए, तो मुश्किल सूरत हाल डेवलप हो सकती है। उससे पहले पहले आज अहम मुशावरत का अमल मुकम्मल कर लिया गया होगा और क्या imran khan सोच रहे हैं वो उनके ख़िताब का आखिरी एक मिनट है। जो उनका माइंड इस वक्त चल रहा है, क्या चल रहा है, क्या सोच रहे हैं, क्या वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हैं या क्या उनके पास ऑप्शंस हैं, वो आज के खिताब का पूरा एक मिनट है। लेकिन एक और अहम डेवलपमेंट भी हुई है, बॉडी लैंग्वेज के हवाले से बात हो रही है ना, तो आज एक और मुलाकात भी imran khan से हुई। दो बड़ी हिमायतें imran khan साहब के पास हैं। पहले तो आपने देखा ना, जमात इस्लामी ने उनके साथ इत्तेहाद किया। इन मुश्किल हालात में भी अगर जमात इस्लामी उनके साथ इत्तेहाद कर रही है कराची मेयर के इलेक्शन के लिए, एक बड़ी मुस्बत बात है pti के लिए, क्योंकि इन हालात में जहाँ अपने साथ छोड़ के जा रहे हैं वहाँ दूसरी जमात आके आपके साथ खड़ी हो जाए, इत्तेहाद करे, तो वो लॉन्ग टर्म बड़ा बेनिफिट कर सकता है pti को, इन केस कोई और सिनेरियो डेवलप होता है। मैं दूर तक ज़्यादा नहीं जाता, इशारा आप समझ गए होंगे। लेकिन एक और जमात भी imran khan के साथ खड़ी है और वो है मुत्तहिदा मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन। उनके जो सरबराह हैं वो आज imran khan से मुलाकात के लिए आए। इन हालात में ग़ालिबन ये उनकी imran khan से दूसरी या तीसरी मुलाकात है। इस मुलाकात में जो बॉडी लैंग्वेज थी, मैंने तो खैर वीडियो देखी, आप भी कहीं ना कहीं देख लेंगे, मैं तो आपको स्टिल इमेजेस दिखा सकता हूँ कि जिस तरह से एक होता है हैंडशेक करना, हैंडशेक नहीं था ये, कुछ और था। ये हैंडशेक से बढ़ के जिस तरह से उन्होंने हाथ मिलाया, पकड़ा और उसको एक एक आ, क्या कहते हैं अज़्म का इजहार जिस तरह से होता है उस तरह से प्रेजेंट किया, तो देख के ये लगा कि ये बताया जा रहा है या ये रियलाइज़ कराया जा रहा है कि हम आपके साथ हैं। छोटी जमात है, इतनी बड़ी पावर नहीं है, शायद नुमाइंदगी भी नहीं है, लेकिन इन हालात में ये छोटी छोटी हिमायतें या ये छोटे छोटे ग्रुप्स का भी साथ खड़े हो जाना बड़ी बात है और बड़ा मायने रखती है। ख़ास तौर पे मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, उन हालात में जब आपके अपने साथी आपके साथ नहीं थे। तो बहुत सारे लोग कहते हैं ना ये साथी वापस आ जाएंगे या शायद जो ओहदा छोड़ के गए हैं वो वापस आ जाएंगे, तो मुझे ऐसा लगता है कि बड़ी मुश्किल सूरत हाल होगी उनका वापस आना भी अच्छे हालात में। अभी तो हालात बुरे हैं, जब अच्छे होंगे तो शायद उनकी वापसी भी इतनी आसान ना हो। खैर, इसी सारी मुलाकातों के दौरान जो भी सियासी मामलात आगे बढ़ते रहे, अब Zaman Park में आपको पता है रोज़ाना की बुनियाद पर वुकला की बड़ी तादाद पहुंचती है, मीटिंग्स होती हैं, फिर कन्वेंशन टाइप एक आज इवेंट हुआ, तो वो वहाँ पर एक जलसे जलसा गाह जैसा माहौल बन गया। वुकला की एक बड़ी तादाद थी वहाँ पर, ख़वातीन मर्द। तो वहाँ पर पहले वाइस चेयरमैन ने ख़िताब किया, यानी ShahMehmoodQureshi ने, फिर imran khan साहब ने भी ख़िताब किया। और जिस तरह से नारेबाजी वहाँ पर हो रही थी और जिस किस्म का welcome वहाँ पे हो रहा था, तो I hope कि imran khan जलसे की वो जो फील है उसको मिस नहीं कर रहे होंगे, या कारकुनों का वहाँ पर हुजूम उस तरह से मिस नहीं कर रहे होंगे, because वहाँ पर सारा कुछ वैसा ही था तकरीबन। तो बड़ी तादाद में वुकला की आमद का सिलसिला पिछले एक डेढ़ हफ्ते से जारी है, शमूलियत भी हो रही है, कुछ नए लोग भी आ रहे हैं। और ज़ाहिर बात है इन हालात में imran khan को ज़रूरत भी बड़ी है। उन्होंने आज ख़िताब में भी कहा कि मेरे लिए तो अच्छा मौका ये है कि मेरे पास इंसाफ लॉयर्स फोरम मौजूद है, वुकला की एक बड़ी तादाद मौजूद है जो कि मेरे केसेस लड़ रही है। हालांकि दो तीन दिन पहले के ख़िताब में उन्होंने कहा कि अब मेरे वुकला भी शायद कहीं ना कहीं डिप्रेस हो रहे हैं, या क्या उन्होंने कहा था, हिम्मत छोड़ रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, तो अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं ख़ुद जाके अपने केसेस लड़ने के लिए तैयारी करूँ। बहरहाल उनकी जदोजहद अपनी जगह पे जारी है, अवाम स्टिल उसी तरह से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं और डेस्परेट हैं किसी अच्छी खबर के लिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जहाँ से अच्छी खबर आ सकती है वहाँ से अभी तक ना आई है, ना फौरी तौर पे आने का कोई इम्कान है। रियलिस्टिक तरीके से अगर आपको जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो अगर आपको बताऊँ, मेरा कतन दिल नहीं करता कि कोई भी ऐसी नाउमीदी की बात की जाए, क्योंकि मेरे नज़दीक होप ही एक ऐसी चीज़ है जिसके पीछे पीछे आपको चलना है। जिस मुआशरे से होप ख़त्म हो जाए वहाँ पे बड़ी मुश्किल पैदा हो जाती है। तो आज वही चीज़ imran khan भी अपने ख़िताब में डिस्कस कर रहे थे कि पाकिस्तानियों से होप छीनी जा रही है या ख़त्म की जा रही है, ये जो कुछ भी इस वक्त हो रहा है उसके नतीजे में क्या हो रहा है, पाकिस्तानी छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, यहाँ पे रुकना नहीं चाहते। और ये एक फैक्ट बात है कि अपनी पूरी ज़िंदगी में मैंने भी आज तक कभी ऐसा नहीं सोचा कि, सॉरी आज तक नहीं, कुछ अरसा पहले तक, यानी दो महीना तीन महीना पहले तक मैंने भी कभी ऐसा नहीं सोचा था कि अपने मुल्क को छोड़ के जाना चाहिए, बल्कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहर से बैठ के ये बताते थे कि हम बहुत मिस करते हैं पाकिस्तान को। मैं तो आप लोगों के थ्रू, इस मीडियम के थ्रू ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ बहुत राब्ते में हूँ। मेरा तकरीबन इनलैंड पाकिस्तानियों से ज़्यादा राब्ता ही ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से होता है। ये जैसे भी लॉ ख़त्म होगा तो फीडबैक और बाकी सारा कुछ और उन लोगों के फ़ोन और मैसेजेस, ये सारा सिलसिला शुरू हो जाता है। तो मेरा अच्छा खासा वक्त गुज़रता है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का फ़ीडबैक जानने में, उनके हालात जानने में। तो पहले ये वाकई में महसूस करता था कि यार ये बड़े मुश्किल हालात में वहाँ पर रह रहे हैं, अपने वतन से दूर, अपनी सरज़मीन से दूर। लेकिन अब जिस जिस किस्म के हालात यहाँ पर बन चुके हैं, अनफॉर्चुनेटली कभी कभी वाकई सोचता हूँ कि शायद वो लोग अच्छी जगह पे हैं या शायद हमें भी इस बारे में सोचना चाहिए कभी फ्यूचर में। तो अल्लाह ताला से तो हम दुआ कर सकते हैं कि यहाँ पे पाकिस्तान में हालात बेहतर हो, बस जैसे भी हो, जिसकी हुकूमत हो, जो भी हो, लेकिन अवाम का एतमाद बेहतर हो, अवाम के साथ जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं वो हों, मुआशी मामलात को बेहतरी की तरफ लेके जाना है। आज अंदाज़ा कीजिए आपके आसिफ ज़रदारी साहब की बातें बहुत अच्छी लग रही थी। मैं ये बिल्कुल आप इख्तलाफ करना चाहें तो सौ बार कर सकते हैं, लेकिन आज जब वो मईशत के ऊपर बात कर रहे थे मुझे उनकी बातें ही अच्छी लग रही थी कि जनाब इस मुल्क में मिसाक मईशत की ज़रूरत है, सबको मिल बैठने की ज़रूरत है, मईशत को आगे बढ़ाना है, क्योंकि मईशत ने सस्टेन करना है, चलना है आगे नस्लों तक। ये सियासत तो चार पाँच साल की है, फिर आए गए, ओहदे गए, ख़त्म। जो आगे लॉन्गर रन में चलना है वो तो पाकिस्तान की मईशत है, तो उसके लिए सबको मिल के बैठना होगा, पाकिस्तान के लिए सबको मिल के बैठना होगा। ये वक्ती जो गुस्सा है, नाराज़गी है, किसी से वो क्या कह सकते हैं, थोड़ा बहुत हो जाता है, रंजिश हो जाती है या कोई और अप्रोप्रिएट वर्ड मैं ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, वक्ती नाराज़गी भी हो जाती है, गिले शिकवे हो जाते हैं, तो इनको सॉर्ट आउट भी किया जा सकता है। इस नाराज़गी को, इस गलत फहमी को, हाँ गलत फहमी मैं कहना चाह रहा था कि गलत फहमियों का भी अजाला हो जाता है। तो इन गलत फहमियों को दूर करने की बजाय जब तक ये बढ़ती रहेंगी बढ़ती रहेंगी बढ़ती रहेंगी, तो वो बेशक दो लोगों के दरमियान हो, इंडिविजुअल्स के दरमियान हो, लेकिन उसका असर पूरी नेशन के ऊपर पड़ना है। तो इसलिए गलत फहमियों का जितनी जल्दी अजाला हो जाए, अगर किसी साइड से कुछ गलती हुई भी है, मेरा ख्याल है दरगुजर से काम लेना चाहिए। यही पाकिस्तान पाकिस्तान के लिए बेहतर है, पाकिस्तान के मारूजी हालात के लिए बेहतर है। तो अपनी ज़ात की बजाय पाकिस्तान के बारे में सोचना होगा। आज तक के लिए इतने, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।